आपसे क्या कह रहा है, is it possible to design a rectangular mango grove whose length is twice its breadth and the area is 800 meter square? If so, find its length and breadth. तो find length breadth से पहले जो हमारे पास है, आपसे पूछा क्या ये पॉसिबल भी है कंडीशन, यस और नो। तो ये कंडीशन हम कैसे चेक करते हैं ये बता रहा हूँ बस मैं आपको। एक्चुअली क्या है, जो हमारे पास कंडीशन है कि अगर हमारे पास equation a x square plus b x plus c होगी और उसमें हम d निकालेंगे और अगर हमारा d positive आएगा, ठीक है, 0 और मोर देन 0 आएगा, तब हमारे रियल रूट्स होते हैं। तो जहां पे भी हमारा d 0 या 0 से बड़ा होगा तभी ये कंडीशन पॉसिबल है, रियली ये सिचुएशन हो सकती है। अगर d हमारा लेस देन 0 आ गया तो हम कह देंगे not possible, this situation हो ही नहीं सकती। ठीक है सर। तो जब इस तरह के क्वेश्चन पूछता है तो हमें इक्वेशन बना के d check करना पड़ेगा। अब बताओ यहाँ पे, is it possible to design a rectangle mango grove whose length is twice its breadth? ये हमारे पास सॉल्यूशन है and the area is 800 metre square. आपसे कह रहे हैं सिचुएशन हो सकती है या नहीं, तो हमने हमेशा कहा है जो राइट साइड है उसे सपोज करो। तो अगर हम यहां से स्टार्ट करें कि लेट ब्रेथ बी x, तो what is length?
2x.
2x.
2x। What is area?
2x into
यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं सॉल्यूशन।
L into B
एरिया हो गया 800, तो तीनों में relation x into
800.
into 2x.
2x is equal to 800। ऐसे तो हम चाहे सॉल्व कर सकते हैं, यहीं से आ जाएगा, लेकिन मैं चाह रहा हूँ इक्वेशन बना के चेक करना। तो हमारे पास आएगा 2x square minus 800 is equal to 0। 2 चाहो तो कॉमन ले लो, तो x square minus 400 is equal to 0। तो अगर मैं यहाँ चाहूँ तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा x square plus 0 into x minus 400 is equal to 0, क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। यहाँ पे x वाली टर्म नहीं थी, a x square plus b x plus c is equal to 0, otherwise वो सॉल्व हो चुका है ऊपर ही, अभी हम बता भी देंगे। तो यहाँ पे क्या है, here d जो हमारा आ रहा है वो क्या आ रहा है, b का स्क्वायर माइनस 4ac, तो 4 4 जा 16, माइनस माइनस प्लस 1600, और d हमारा आ गया positive. Yes it is possible. बात समझ में आई या नहीं आई?
आपको क्या करना है, इक्वेशन बनाना।
तो दोबारा समझा दो।
इक्वेशन बन गई थी या नहीं, बस ये बताओ।
नहीं सर।
है
Yes sir.
ये तो बना ली ना आपने, 2x is equals to 800,
Yes sir.
हाँ सर ये बन गई।
तो फिर 800 को इधर ले आए तो इक्वेशन क्या हो गई? या 2 से पहले डिवाइड कर लो आप, 2 से डिवाइड करोगे तो कितना रह जाएगा,
400।
400। तो 400 को इधर लाओ तो क्या हो जाए, इक्वेशन बनानी है ना हमें, सॉल्व नहीं करना अभी।
जी सर।
तो x square minus
400।
400 is equal to 0। अब बताओ ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है या नहीं?
नहीं।
No sir.
आपने तो चैप्टर 2 में भी पढ़ा है ना बेटे, a x square plus b x plus c। तो क्या यहाँ पे बी एक्स है इस वाले में?
No sir.
तो अगर बी एक्स नहीं है तो बी की जगह क्या रखेंगे,
No sir.
0।
0 रखेंगे नहीं रखेंगे?
0.
तो फिर इक्वेशन क्या हो गई हमारी, आप समझ में आ गया? स्टैंडर्ड फॉर्म क्या हो गई, x square plus 0x minus 400 0, yes और नो?
ji sir.
Yes sir.
अब अगर इसमें d निकालेंगे तो क्या आएगा बेटे, d क्या होता है,
B square minus 4AC।
4AC.
d कितना है यहाँ पे,
0.
0
0, तो 0 का स्क्वायर माइनस 4ac, c कितना है यहाँ पे,
400.
minus 400
Minus 400.
minus 400, तो माइनस माइनस तो कितना आ
plus
Plus.
गया,
1600।
अब आ गया ना 1600। तो 1600 0 से बड़ा है या नहीं है?
जी सर। जी सर।
तो अगर 0 से बड़ा होता है तो फैक्टर्स होते हैं ना, Real Numbers होते हैं। तो अगर d हमारा 0 से बड़ा होता है बेटे, तभी तो हम कहते हैं real roots exist. Here d is more than 0, so real roots exist. ये तो पढ़ चुके हैं ना आप। अगर d negative आएगा तो हम क्या कहते हैं, नो रियल रूट्स। तो अगर रियल रूट्स एग्जिस्ट करते हैं तभी ये सिचुएशन पॉसिबल होगी, ये जो हमने करी है। तो अब हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्व तो हम यहीं कर देते हैं, जब हमारे पास आया था x square is equal to 400, तो x square is equal to 400 आएगा तो अंडर रूट ले लो, तो x is equal to कितना आ गया, प्लस माइनस 20। तो प्लस को तो ले लेंगे, माइनस को तो नहीं लेंगे क्योंकि लेंथ है, लेंथ या ब्रेथ, ठीक है। तो हमारा ब्रेथ कितना हो गया 20, लेंथ इसका डबल होगा 2 into 20। तो ये आंसर है। जरा देखो, आपको मैं अभी समझा, मैं एक ही चाह रहा था क्वेश्चन। देखो एक और देखो, आपसे क्या कह रहा है, ध्यान से देखना सब बच्चे।
ये क्वेश्चन है आपके पास, आपसे कह रहा है is the following situation possible, if so determine their present ages. The sum of the ages of two friend is 20 years. ठीक है, 4 years ago the product of their ages in year was 48। हमारे पास क्या दिया हुआ है? हमारे पास दिया हुआ है sum of ages of two friends is 20 years। तो क्या हम किसी एक की सपोज कर सकते हैं एज ऑफ, ठीक है, फर्स्ट पर्सन वन फ्रेंड। तो सेकंड वाले की क्या होगी?
Y
Y तो ले सकते हैं बेटे, लेकिन क्या हम जब सम दिया हो तो हम कुछ कर सकते हैं?
20 minus x,
हमने बताया था ना, yes 20
20 minus x
minus
minus, yes. अब आपसे क्या कह रहा है, 4 years ago the product of their ages. तो 4 इयर्स एगो क्या होंगी एजेस? 4 इयर्स एगो एक की एज क्या होगी जिसकी एज x है, x
x minus
minus 4
minus 4, और एक की एज 20 माइनस x है तो 20 माइनस x minus 4, और
2 minus 4
3 में।
10 minus
आपसे कह रहा है इनका प्रोडक्ट 48 होगा। यस और नो बताओ, ये कह रहा था ना।
Yes sir.
अब जरा इसको सॉल्व करना, देखो इक्वेशन क्या बनी, x minus 4 और 20 माइनस 4 16 माइनस x, और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, 16x minus x square 64 plus 4x is equals to 48। जरा सबको एक साथ करो तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर को पॉजिटिव कर लो, 16 प्लस 4 20 माइनस का 20x हो जाएगा, 64 उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो 64 और 40 कितना हो गया भाई, 8 4 12, 6 4 10, 112, ये हमारे पास आया। ठीक है, अब जरा यहाँ डी चेक करना बेटे सब बच्चे, डी क्या होगा, A square B square
minus 20
B square minus 4AC
minus 4ac, 20 का स्क्वायर
400
और 112 इंटू 4
448
माइनस में क्या बचा,
minus 48
तो डी आपका पॉजिटिव आया नेगेटिव आया, तो
negative.
negative
negative, non real root.
no real
no real roots है ना, तो रूट्स आएंगे ही नहीं बेटे। अगर रूट्स आएंगे नहीं तो इसका मतलब हकीकत में रियल में ये सिचुएशन पॉसिबल नहीं। तो यही आपसे पूछना चाहता था, is this possible? क्या हमने क्वेश्चन तो बना दिया लेकिन क्या ये पॉसिबल है, ये पूछ रहा था। आया समझ में?
यस और नो? तो ये तो हमने बेटे Solve किया है।
Yes sir.
सब बच्चे देखो इधर, अब मैं आपको कुछ और समझा रहा हूँ। ये तो हमने सॉल्व करके बता दिया, तो डी से पता चला, अदरवाइज इक्वेशन बना के हम बैठे रहते, सॉल्व ना होता। मैं आपसे वैसे ही कह रहा हूँ, अब क्वेश्चन को समझो जरा, सब बच्चे आ जाओ जरा, देखो कि ऐसा क्यों हुआ। हमसे कह रहा है कि हमारे पास दो दोस्त हैं बेटे और उनकी एज का सम 20 इयर्स है। एक पहला फ्रेंड ये है और दूसरा फ्रेंड ये है, और दोनों की एज का सम 20 इयर्स है। ठीक है, मुझे बताओ मैक्सिमम क्या लोगे बेटा आप? दोनों का सम 20 है, तो सबसे बड़ी फ्रेंड्स की जो एज है क्या ले सकते हो आप? कोई बताओगा, बताएगा मुझे?
19।
चलो 19 ले लेते हैं, बिल्कुल मैक्सिमम हम 19 ले सकते हैं। तो अगर हम मैक्सिमम 19 ले सकते हैं तो दूसरा वाला फ्रेंड कितने इयर्स का हुआ?
1.
1 ईयर।
1।
1।
अब मुझे बताओ क्या 4 इयर्स एगो अब सिचुएशन पॉसिबल है?
नहीं,
No sir.
No sir.
minus में sir.
नहीं सर, बच्चा तो पहले।
समझ में आ गई बात? तो इसका मतलब 19 1 possible नहीं है।
Yes sir.
मैं आपको वही समझाना चाह रहा हूँ कि देखो हो क्या रहा है। 19 1 पॉसिबल नहीं है बेटे, तो 18 2 भी पॉसिबल नहीं है बेटे,
60।
No sir.
17 3 भी पॉसिबल नहीं है बेटे, 16 4 भी पॉसिबल नहीं है बेटे।
15 5.
ठीक है, तो कम से कम अगर हम 1 ईयर भी माने तो हमें क्या लेना पड़ेगा? 15 5 लेना पड़ेगा, जो सलमान कह रहे हैं, है ना बेटे?
15 5.
यस और नो?
Yes sir.
Yes sir.
तो ये इनका सम हमारा 20 है। बात पहली सही हो गई, लेकिन अब जैसे ही आप दूसरी कंडीशन में रखोगे कि 4 इयर्स एगो, तो बेटे
सर आपने 12 लिखा है
अरे हमारी मर्जी, हम 12 लिखें या 20 लिखें,
और सर ऊपर भी आपने 16 लिखा है, 14।
अब बुढ़ापे में नहीं चल रहा दिमाग, हम क्या करें बताओ? चाय नहीं मिल रही हमें पीने को, अब बताओ चाय खुद बना के पीनी पड़ रही है आजकल, कोई दे नहीं रहा तो क्या करें? है भाई बच्चों, आजकल आपको पता भी है, घर की सफाई करो, कपड़े धो, बर्तन धो, खाना बनाओ, चाय पिलाओ, जुल्म हो रहा है जुल्म कोरोना में, है भाई?
सर कौन कर रहा है?
कौन कर सकता है शफी बताओ? अच्छा तुम
सर अच्छी बात है काम पर।
ये देखो, देखा आदि शक्ति बोल रही है ऐसे, अच्छी बात है सर। ये नारी शक्ति जो है ना, नारी शक्ति ऐसी ही है भाई आजकल, अल्लाह रहम करे। चलो आ जाओ देखो, अरे अगर सुन लिया तो होम मिनिस्ट्री ने ये जो मिल रहा है वो भी नहीं मिलने का, चलो कह मत देना। आओ जी, हम क्या कह रहे हैं, हमने क्या किया 16 4, अब तो ठीक लिखा है ऊपर, तो आप ऊपर कहाँ कह रहे थे, यहाँ हमने गलत लिखा था। अब आप खुद सोचो बेटे कि अगर आप अब यहाँ 4 इयर्स एगो बात करते हो तो क्या एज का प्रोडक्ट 48 पॉसिबल है? मुझे बस इतना सा बता दो।
नहीं सर।
जब हम बेटे -4 करेंगे तो मिनिमम ये 1 रह जाएगा और ये आपका 11 रह जाएगा।
सर।
तो क्या प्रोडक्ट 48 पॉसिबल है?
नहीं
तो यही तो वो कह रहा था, is this possible, इसे कहते हैं is this possible. तो हम इस तरह से रियली सिचुएशन चेक करें, उससे अच्छा है कि हमारे पास एक ऑप्शन है। ऑप्शन क्या है कि इक्वेशन फॉर्म करो और डी फाइंड कर लो। अब समझ में आई बात या नहीं आई?
सर, वो तो पहले भी आ गई।
हाँ वेरी गुड। तो ये हमारे पास है।
Yes sir.
तो एक क्वेश्चन वो आपके लिए अपना आप करना। अब बोलो डाउट्स, फिर मैं आपसे एक बहुत अच्छा वाला क्वेश्चन पूछूंगा, आप कहोगे ये क्या क्वेश्चन है। चलो पूछो शाबाश, कौन सा बच्चा क्या पूछेगा, फिर कुछ नया स्टार्ट करेंगे। बोलो, किसी बच्चे के पास चैप्टर 4 का डाउट था? बोलो शाबाश, बहुत अच्छी बात है, मुझे अच्छा लगेगा।
सर किसी और बुक से डाउट है मुझे।
अरे सर कोई सी भी बुक से हो।
सर तो क्वेश्चन आपको बोल दूं?
हाँ बोल दो।
सर क्वेश्चन ये है, a thief runs with a uniform speed of 100 meter per minute. After 1 minute a policeman runs after the thief to catch him. He goes with a speed of 10 minute per minute in the first minute and increase his speed by 10 meter per minute every succeeding minute. After how many minutes the policeman will catch the thief?
और कुछ?
Sir बस यही है।
<laughs> ओह भाई अल्लाह मेरी तौबा, ये आपसे फॉर्म नहीं हुआ है जी,
यस सर, यही नहीं हो रहा था।
आपने करना नहीं चाहा बेटे। जितने बच्चे हमारे बैठे हैं माशाल्लाह, ऐसा एक भी बच्चा नहीं है जो इस क्वेश्चन को नहीं कर सकता, सारे बच्चे कर सकते हैं माशाल्लाह।
ये भी किलोमीटर करना है क्या?
जिसने भी थोड़ा सा भी पढ़ा है, ठीक है, वो सारे बच्चे माशाल्लाह इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखो अभी करते हैं, डरना छोड़ दो पहले तो। जैसे ही कुछ एक्स्ट्रा लैंग्वेज आए हम बेटे डर जाते हैं, बस वही प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। आओ सब बच्चे मुझे बताओ, देखो यही क्वेश्चन है।
जी सर।
हाँ भाई सब बच्चे बताओ जरा। A thief run with the uniform speed of 100 meter per minute, है ना सब बच्चे? ये हो गया स्पीड, ये हो गया डिस्टेंस, ये हो गया टाइम, ये हो गया थीफ।
कितनी स्पीड है थीफ की?
100.
सब बच्चे थोड़ा सा इन्वॉल्व होने की कोशिश करो, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। 100 metre per minute. After 1 minute a policeman run, तो ये पुलिसमैन है सर, मैं लिख नहीं रहा हूं लेकिन आपको हर वर्ड याद रखना है, ठीक है। After the thief to catch him, he goes with a speed of 100 meter per minute in first minute.
100 meter per minute.
अब यहाँ प्रॉब्लम है उसके साथ, 100 meter per minute and minute in the first minute and increase his speed by 10 minute per minute. तो पहले मिनट में 100 की स्पीड होगी, नेक्स्ट मिनट कितने की होगी?
10.
110।
110। एक्चुअली ये चैप्टर 4 का क्वेश्चन ही नहीं है, ये चैप्टर 5 का हो गया। अब फिर होगी 120, फिर होगी 130 and so on. Yes और नो पहले तो ये बताओ सब बच्चे,
Yes sir.
Yes sir.
है ना? Very good. तो ये हमारे पास इतने इस स्पीड से चलेगा, ठीक है। आपसे क्या कह रहा है, ठीक है, by 10 after how many minutes the policeman will catch the thief, कितने मिनट के बाद? तो मैं कह दूं let he will catch. अब कम से कम आप सब बच्चों ने वर्ड प्रॉब्लम पढ़ी तो समझ लोगे, he will catch after x minutes, ठीक है। जो आपका थीफ है वो तो हर मिनट एक ही स्पीड से भाग रहा है, इस यूनिफॉर्म स्पीड से। अब क्योंकि अगर उसी स्पीड से पुलिसमैन भागेगा तो फिर तो पकड़ ही नहीं पाएगा, तो पुलिसमैन क्या कर रहा है, अपनी स्पीड इंक्रीज कर रहा है,
5 मिनट में पकड़ लेगा।
ठीक है जी। आपसे कह रहा है कि after how many minutes he will catch, हमने कहा एक्स मिनट। अब यहाँ पे एक लॉजिक है, बस वो मुझे बता दो कि थीफ कितना भागा है और पुलिसमैन कितना भागा है, या थीफ कितनी देर भागा है और पुलिसमैन कितनी देर भागा है, ये बता दो बस, ये क्वेश्चन है बस। बताओ, कौन बच्चा बता सकता है?
और वो 4 मिनट में 400 मीटर भागा है।
सर देखो उसे प्रैक्टिकली मत बताओ, मुझे इक्वेशन में बताओ। बताओ शाबाश, आपके सामने लिखा हुआ है क्वेश्चन में। एक पॉइंट मैंने छोड़ा है जानबूझ के कि देखूं बच्चे उसे कैच करते हैं या नहीं।
सारे बच्चे बताओ, चैप्टर 5 का क्वेश्चन है वैसे तो ये, अगर आपने थोड़ा सा पढ़ा, बस थोड़ा सा एक फॉर्मूला लगता है उसमें।
और वो 1 मिनट बाद भागना शुरू करा है।
हाँ वेरी गुड, शाबाश। देखो सबसे इंपॉर्टेंट तो चीज ये है बेटे कि पुलिसमैन आफ्टर 1 मिनट भागा है, वो मैंने जानबूझ के नहीं लिखा। अब आपसे पूछ रहा था कि उसके बाद 1 मिनट के बाद कितनी देर बाद उसको पकड़ लेगा, ठीक है, after how many minute the policeman will catch. तो हमने कहा एक्स मिनट, तो इसका मतलब पुलिसमैन भागा है एक्स मिनट, तो थीफ भागा है x plus 1 minute, yes और नो?
Sir.
ठीक है, या अगर हम टोटल टाइम बात करें कि भाई ये एक्स मिनट भागा है तो फिर वो x plus 1 भागा है, x minus 1, ठीक है जी। भाई जैसा यहाँ पुलिस वाला खड़ा है, पुलिस वाला यहाँ खड़ा है, थीफ भी यहाँ खड़ा है, थीफ भाग लिया पहले से, पुलिस वाले को भागने में 1 मिनट लगा, तो वो फिर 1 मिनट के बाद दोनों यहाँ जाके पकड़ लिया, 10 मिनट बाद पकड़ लिया पुलिस वाले ने भाग के, तो इसको तो 11 मिनट हो गए ना, यस और नो?
जी सर। जी सर।
बस इतना ही करना था। तो अब आपके पास क्या होगा, आपके पास ये होगा distance covered in x plus 1 minutes by thief is equals to distance covered in x minutes by policeman। तो आपके पास क्या है, जो आपका थीफ है वो तो हर बार 100 के हिसाब से ही भाग रहा है, तो आप चाहो तो speed into time is equals to distance कर सकते हो। अगर वो x minute भागा है, ठीक है सर, तो फिर वो आपके पास 100 इंटू 100 इंटू 100 ही चल रहा है, into x minute, x plus 1। लेकिन जो आपका पुलिस वाला है वो पहले आपके पास भागा 100, फिर 110, फिर 120, तो कितने मिनट, x minutes. तो x minute ना होके x terms हो जाएंगे। तो किसी ने पढ़ा है एपी में सम ऑफ एन टर्म? हाँ भाई, किसी ने एपी पढ़ा है या नहीं पढ़ा अभी?
पढ़ा है।
क्या sir?
Sum of n term,
N by 2 2 plus n minus 1 d.
हाँ बस ये फॉर्मूला लगेगा बेटे बस। तो ये क्वाड्रेटिक का रहा ही नहीं, यहाँ तो आ जाएगा सीधा सीधा।
सर ये तो पता ही नहीं है मुझे।
हाँ तो ये तो अभी पढ़ाया भी नहीं ना, पढ़ेंगे ना चैप्टर 5 तो इसके बाद। तो ये तो 100 इंटू एक्स प्लस 1 आ जाएगा, ये हमारे पास यहाँ से आएगा, एक्स टर्म है, फर्स्ट टर्म 100 है, x माइनस 1 है, डिफरेंस 10 का है। तो ये अब हम पढ़ेंगे। चलो इसे तो छोड़ो, और किसी के पास कोई क्वेश्चन है?
अरे अच्छा जी।